टेक टो पुष्पा में आपका स्वागत है तो दोस्तों फाइनली रियल मी अपना एक नया लेप्टॉप रियल मी बुक प्राइम को इंडियन मार्क्री में 7 अप एप्रेल को लॉंच करने जा दिया है कमपनी इसको बहुत दिनों से टीज भी कर रही थी तो आखिरकार इसकी की जो लॉंच डेट है वो कंफर्म हो गई है जो लाश्ट इयर इन्हों ने अपना फर्स्ट लैप्टॉप लॉंच किया था रियल मी बुक स्लिम उसका यह वाला अपग्रेडर बर्जन होगा तो आज के वीडियो में डिटियर्स में बात करेंगे कि इसमें आपको कितों ज लाइक और शेयर भी कर देना चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए दोस्तों बात करते हैं डिटियर्स में इसी रियल मी बुक प्राइम के बारे में डिस्प्ले की अगर बात करें तो इसमें आपको 14 इंच की 2K डिस्प्ले देखने को मिलेगी और यहां पे आपको 400 निट् चार्ज करने के बार इसको लगाता 12 गंटे तक यूज कर पाएंगे और इसको चार्ज करने के लिए आपको 65 वाट का सपार्श चार्जर दी देखने को मिल जाता है तो लाश्ट यह जो रियल मी बुक स्लिप लॉंच हुआ था उसकी बैटरी वैकप थी 11 गंटे का तो उसस TV और i5 लेकिन यह वाला i3 पर नहीं आएगा इसमें सिर्फ आपको इंटल i5 और 11 जनरेशन ही देखने को मिलेगा यही वजाए इसकी प्राइज उससे ज्यादा हो सकती है यहाँ पर बात करें तो इसमें आपको Wi-Fi 6 का सपोर्ड मिल जाता है Bluetooth 5.2 के साथ आता है और यहाँ पर आपको 3.5mm audio jack का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है और USB port 3.2 देखने को मिलता है मतलब जो data transfer है वो आप लोग काफी जादा fast इससे कर पाएंगे और यहाँ पर आपक इससे काफी ज़्यादा अच्छी आपको देखने को मिलेगी अगर माइक की बात करें यहाँ पर आपको inbuilt माइक का सपोर्ड मिल जाता है जो AI noise cancellation के साथ आती है तो जो आप video call बगेरा करेंगे तो उससे आपकी जो call करने के experience होगा वो काफी ज़्यादा अच्छा इसमें दे gaming experience है वो भी काफी ज़्यादा इसमें अच्छा लगेगा जैनके अगर बात करें तो यह वाला laptop काफी ज़्यादा आपको slim देखने को मिलेगा इसकी जो thickness है वो 14.9 mm रखी गई है और इसका weight है वो भी काफी ज़्यादा कम आपको देखने को मिलता है यह वाला laptop 1.37 kg weight के साथ आता है तो आप इमेंज करेंगे काफी ज़्यादा पतलाव काफी ज़्यादा हलका laptop आपको देखने को मिलता है अब आते इसकी pricing पे तो जो लास्ट यह लॉंच हो था उसकी प्राइस 45,000 से सुरू होई थी और उत्यों को उसमें आपको i3 और i5 दोनों मिल जाते थे बट इ RAM और storage की बात करें तो यहाँ पर जो इसका base variant हुआ पर 8GB RAM के साथ आएगा और 512GB SSD कार्ड के साथ आएगा जिसकी price लगवग 55,000 से 60,000 के बीच में हो सकती है और जो इसका higher variant हुआ 16GB RAM और 512GB SSD कार्ड के साथ आएगा उसकी price आपको 65,000 या 70,000 के आसपास इसकी देखने को मि लगता है इसकी कितनी price होनी चाहिए या फिर कितनी हो सकती है अगर यह वाला laptop 60-70,000 के रुपए बीच में launch होता है तो आप लोग इसको purchase करना चाहोगे या फिन नहीं या आपके मन में इससे related कोई भी doubt हो कोई question हो वो आप मुझे comment करके बता सकते हैं बाकि अगर वीडियो पर अच्छे लगाओ वीडियो को लाइक कर देना जद ज़्यादा शेयर कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन प्रेस करना जिससे ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहले बिलते रहे मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में